नमस्कार साथियों, Suryanagari Unique Law Classes के यूट्यूब चैनल पर मैं डॉक्टर उर्मिला राठी आपका हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करती हूँ। बात करें JLO एग्जाम की कट ऑफ। आइए चर्चा करते हैं JLO एग्जाम की कट ऑफ कितनी जा सकती है। देखिए, कट ऑफ का अनुमान कैसे लगाया जाता है, सबसे पहले तो मैं आपको ये बताऊंगी। इस JLO एग्जाम की कट ऑफ का अनुमान जो है, जो मैं लगाती हूँ वो लगाती हूँ स्टूडेंट्स के व्यूज से। जैसे स्टूडेंट्स है मेरे यहाँ पे, उनसे पता करती हूँ भैया तेरे कितने नंबर आए, उस नंबर के हिसाब से वो मुझे अपने मार्क्स बताते हैं और मार्क्स से पता चलता है सबके सुन के हाँ इतनी कट ऑफ जा सकती है। तो अभी तक जो मेरे पास मार्क्स आ रहे हैं उसके अकॉर्डिंग जनरल की कट ऑफ, क्योंकि मेरे पास सिर्फ जनरल की बता सकती हूँ ना, अब हमें पता नहीं ना एससी में कितने कैंडिडेट है, एसटी में कितने हैं, ओबीसी में कितने, ये तो हमें पता ही नहीं है, है ना। तो जनरल कैटेगरी की जो कट ऑफ जा रही है, अभी तक जो लोगों के नंबर आ रहे हैं उसके अकॉर्डिंग आपकी कट ऑफ जा सकती है 150 प्लस और माइनस। 150 प्लस माइनस का मतलब क्या है, 150 से 155 के बीच में या फिर 145 से 155 के बीच में। तो अभी जो नंबरिंग आ रही मेरे पास, ये नंबर अभी थोड़े चेंज भी होंगे क्योंकि अभी जो आंसर किया ये हो सकता है उसमें कुछ ऑब्जेक्शंस भी होंगे, उसमें आंसर चेंज भी होंगे अभी तक, तो ये ऊपर नीचे होती रहती है। लेकिन जिन भी जनरल कैटेगरी के स्टूडेंट्स के 150 नंबर आ रहे हैं वो सेफ हैं, उनका सिलेक्शन होने के चांसेस हैं। या मैं यूँ कह लूँ 148 से लेकर जिनके आ रहे हैं 150 के बीच में और उससे ऊपर वाले, वो सारे सेफ हैं, उनके सिलेक्शन के चांसेस हैं। अब आता ओबीसी, एससी और एसटी, इसका मैं अभी अनुमान नहीं लगा सकती क्योंकि इसके बारे में अभी कुछ नहीं कह सकती। ठीक है, आज के लिए धन्यवाद।